Gopala Tapaniya Upanishad, प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma, दूसरा भाग। दूसरे भाग में दूसरे अध्याय के श्लोक नंबर एक से श्लोक नंबर तिरपन तक हैं, जिसमें दुर्वासा ऋषि राधा और अन्य गोपियों को देवत्व के सबसे श्रेष्ठ व्यक्तित्व कृष्ण के बारे बताते हैं। उपनिषद। एक बार जब व्रज की गोपियों ने देवत्व के सबसे श्रेष्ठ व्यक्तित्व चरवाहा बालक कृष्ण के साथ पूरी रात बिताई, तब उनसे बातचीत करते हुए गोपियों ने कृष्ण से पूछा, हम दान किस ब्राह्मण को दें? कृष्ण ने उत्तर दिया, दान तुम दुर्वासा को दो। तब गोपियों ने कृष्ण से फिर पूछा, लेकिन जो ऋषि हमें आशीर्वाद देंगे उन ऋषि तक पहुंचने के लिए हम यमुना को पार कैसे कर पाएंगे? कृष्ण ने उन्हें बताया, तुम सब ये शब्द बोलो, कृष्ण ब्रह्मचारी, और यमुना तुम्हें रास्ता दे देगी। मुझे याद करने से छिछला व्यक्ति गहन हो जाता है। मुझे याद करने से अशुद्ध व्यक्ति शुद्ध हो जाता है। मुझे याद करने से अधर्मी व्यक्ति धर्मनिष्ठ हो जाता है। मुझे याद करने से भौतिक इच्छाओं से भरा हुआ व्यक्ति इच्छाहीन हो जाता है। मुझे याद करने से मूर्ख व्यक्ति विद्वान हो जाता है। कृष्ण के वचन सुनने के बाद गोपियों ने दुर्वासा पर ध्यान लगाया और कृष्ण ब्रह्मचारी कहकर उन्होंने यमुना को पार किया। वे सब अत्यंत पवित्र आश्रम में पहुंचे, जहां जाकर उन्होंने उस सबसे श्रेष्ठ ऋषि दुर्वासा को झुककर प्रणाम किया और उन्हें दूध और घी से बने भोजन भेंट किए जो वे अपने साथ लाई थी। ऋषि प्रसन्न हुए। उन्होंने स्नान किया और जो भोजन गोपियां गोपियों ने उन्हें भेंट किया था वह भोजन ऋषि ने खाया। भोजन करके ऋषि ने गोपियों को आशीर्वाद दिया और वापस जाने की उन्हें अनुमति दी। तब गोपियों ने ऋषि से प्रश्न किया, लेकिन भगवान, हम सब यमुना को पार कैसे कर पाएंगे? ऋषि ने बताया, तुम सब मुझ पर ऐसे ऋषि के रूप में ध्यान लगाओ जो ऋषि केवल दुर्वा घास ही खाता है और यमुना तुम्हें रास्ता दे देगी।
गोपियों में राधा भी थी, जो उन सब गोपियों में सबसे श्रेष्ठ थी। सभी गोपियों ने राधा को अपना नेता माना और वे सब चुप हो गए। राधा ने ऋषियों के वचनों पर विचार किया, फिर उसने ऋषि से ये प्रश्न किए, भगवान हमें बताओ कि कृष्ण ब्रह्मचारी कैसे हैं और आप दुर्वासा ऋषि ऐसे व्यक्ति कैसे हो जो केवल दुर्वा घास ही खाता हो? ऋषि ने उत्तर दिया, इंद्रियों के जो विषय हैं, जो हैं ध्वनि, स्पर्श, रूप या आकार, स्वाद तथा गंध, ये सभी विषय तो मूल तत्वों के भीतर निहित हैं। ध्वनि ईथर के तत्व के भीतर निहित है, जबकि ईथर और ध्वनि तो बिल्कुल अलग-अलग हैं। ध्वनि ईथर के भीतर निहित है, ये बात ईथर नहीं जानता। मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादा, भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं? स्पर्श वायु के तत्व के भीतर निहित है, जबकि स्पर्श और वायु तो बिल्कुल अलग-अलग हैं। स्पर्श वायु के भीतर निहित है, यह बात वायु नहीं जानती। मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं? रूप या आकार अग्नि के तत्व के भीतर निहित है, जबकि रूप या आकार और अग्नि बिल्कुल अलग-अलग हैं। रूप अग्नि के भीतर निहित है, ये अग्नि नहीं जानती। मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं? स्वाद जल के तत्व के भीतर निहित है, जबकि स्वाद और जल बिल्कुल अलग-अलग हैं। स्वाद जल के भीतर निहित है, ये जल नहीं जानता। मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं? गंध पृथ्वी के तत्व के भीतर निहित है, जबकि गंध और पृथ्वी बिल्कुल अलग-अलग हैं। गंध पृथ्वी के भीतर निहित है, लेकिन पृथ्वी ये नहीं जानती। मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं? याद रहे कि यह तो मन है जो इंद्रियों के बीच रहता है और जो उन्हें स्वीकारता है। जब आत्मा ही सब कुछ है, तब व्यक्ति सोच कैसे सकता है? तब व्यक्ति जा कहाँ सकता है? मैं तो आत्मा हूं, फिर मैं भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता हूं?
इस बात को तुम सब जान लो कि जिसे तुम अपने प्यारे कृष्ण के रूप में जानते हो, वह तो वास्तव में दो प्रकार के शरीरों का सृष्टि करता है। शरीर रूपी जो वृक्ष है, उस वृक्ष पर दो पक्षी रहते हैं। एक पक्षी भोगी है और दूसरा पक्षी देवत्व के सबसे श्रेष्ठ व्यक्तित्व का विस्तार है। वह तो केवल साक्षी है, वह कुछ भोगता नहीं। इस प्रकार इन दो पक्षियों में से एक पक्षी भोगी है और दूसरा पक्षी गैर भोगी है। पहला पक्षी भोगी है और दूसरा पक्षी जो कृष्ण है वह गैर भोगी है, वह तो साक्षी है। जो भगवान है उस भगवान में हम कथाकथित ज्ञान और अज्ञान नहीं पाते। यह जो ज्ञान है और जो स-, यह जो अज्ञान है और यह जो सच्चा ज्ञान है, ये दोनों तो बिल्कुल अलग-अलग हैं। कृष्ण तो सच्चे ज्ञान से भरा हुआ है, इसलिए वह कृष्ण जो सच्चे ज्ञान से भरा हुआ है, वह कृष्ण भौतिकवादी भोगी कैसे हो सकता है? इसलिए कृष्ण ब्रह्मचारी। जो व्यक्ति भोगों की उत्कट लालसा करता है वह तो कामी होता है, और जो व्यक्ति भोगों की उत्कट लालसा नहीं करता वह कामी नहीं होता। कृष्ण जो जन्म मृत्यु से मुक्त है, जो अपरिवर्तनीय है, जिसे छेदा काटा नहीं जा सकता, जो यमुना के पास रहता है, जो सुरभि गायों के बीच रहता है और उनकी रक्षा करता है, जो चरवाहा बालकों के बीच रहता है, जो सभी वेदों में रहता है, जो सभी वेदों के द्वारा महिमान्वित किया जाता है, जिसने सभी वस्तुओं में प्रवेश किया हुआ है और जो सभी जीवित वस्तुओं को नियंत्रित करता है, वह कृष्ण तो तुम्हारा पति है। तब राधा ने ये प्रश्न किए, भगवान, देवत्व का जो सबसे श्रेष्ठ व्यक्तित्व है उसने हमारे बीच एक चरवाहे बालक के रूप में जन्म क्यों लिया है? कृष्ण के बारे में आप यह सब कैसे जानते हो? उस भगवान का मंत्र क्या है? उस भगवान का निवास क्या है?
उस भगवान ने देवकी की गर्भ में जन्म क्यों लिया है? जो देवत्व का सबसे श्रेष्ठ व्यक्तित्व है, जो इस भौतिक जगत के बहुत ऊपर है, वह इस पृथ्वी पर नीचे क्यों आया है? ऋषि ने बताया, आरंभ में तो केवल भगवान नारायण ही अस्तित्व में थे। नारायण में ही ये सभी भौतिक जगत ऐसे बुने हुए हैं जिस प्रकार एक खड्डी पर धागा बुना हुआ होता है। नारायण के कमल हृदय से ब्रह्मदेव का जन्म हुआ। जब ब्रह्मा ने कठोर तप किया, तब भगवान नारायण ने उन्हें एक वरदान दिया। वरदान के रूप में ब्रह्मा ने एक प्रश्न का चयन किया जो नारायण ने स्वीकार किया। तब ब्रह्मा ने वरदान रूप यह प्रश्न पूछा, भगवान, आपके तो अनेकों अवतार हैं, उन सभी अवतारों में से सबसे श्रेष्ठ अवतार कौन सा है? जो अवतार मनुष्य और देवों दोनों को प्रसन्न कर देता है, वह एक अवतार जिसे याद करने से वे बार बार जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्त हो जाते हैं, और वह अवतार सबसे श्रेष्ठ क्यों है? भगवान ने, भगवान नारायण ने ब्रह्मा को बताया, जिस प्रकार मेरु पर्वत की चोटी पर सात नगर हैं जो सभी इच्छाएं पूरी करते हैं, ठीक उसी प्रकार पृथ्वी पर भी सात नगर हैं जो इच्छाएं पूरी करते हैं और जो मुक्ति प्रदान करते हैं। इन नगरों में गोपालपुरी स्पष्ट और सीधा आध्यात्मिक जगत है। इस नगर में देवों और अन्य जीवों की इच्छाएं पूरी हो जाती हैं और यहाँ हर कोई मुक्ति प्राप्त कर लेता है। मथुरा या गोपालपुरी का जो यह नगर है, वह नगर मेरे चक्र की रक्षा में है और यह नगर इस जगत में ऐसा खड़ा है जिस प्रकार एक कमल सरोवर में खड़ा होता है। गोपालपुरी में बारह वन हैं। एक है बृहद वन जो एक विशाल वन है। दो है मधुवन जो असुर मधु का पूर्व निवास है।
तीन है तलवन, जो ताड़ के पेड़ों से भरा है। चार है आनंदमय काम्यवन। पाँच है विशाल बहुलवन। छः है कुमुदवन, जो कमल तथा नील कमल से भरा है। सात है खदीरवन, जो खदीर के वृक्षों से भरा है। आठ है भद्रवन, जो बलराम का पसंदीदा स्थान है। नौ है बड़ के पेड़ों से भरा भंदीर वन। दस है सौभाग्य की देवी का श्रीवन। ग्यारह है असुर लोह का पूर्व निवास लोहवन। और बारह है वृंदावन, जिस पर वृंदा देवी का राज है। इन वनों में देव, मनुष्य, गंधर्व, नाग तथा किन्नर नाचते गाते हैं। इन वनों में बारह आदित्य, ग्यारह रुद्र, आठ वसु, सप्तऋषि, ब्रह्मा, नारद, पांच विनायक, वीरेश्वर, रुद्रेश्वर, अंबिकेश्वर, गणेश्वर, नीलकंठेश्वर, विश्वेश्वर, गोपालेश्वर, भद्रेश्वर तथा चौबीस अन्य लिंग निवास करते हैं। ये वन दो भागों में विभाजित हैं। एक भाग को कृष्ण वन या कृष्ण के वन कहते हैं और दूसरे भाग को भद्रवन या बलराम के वन कहते हैं। इन बारह वनों में कुछ वन पवित्र हैं और कुछ वन अति पवित्र हैं। वहाँ देव रहते हैं और वहाँ पूर्ण जीवों ने पूर्णता प्राप्त की है। इस स्थान पर ईश्वर के रूप में राम है, प्रद्युम्न है, अनिरुद्ध है तथा कृष्ण है। इस प्रकार मथुरा के वनों में ईश्वर के रूप में बारह देव रहते हैं। जो रुद्र हैं वे पहले देव की पूजा करते हैं, ब्रह्मा दूसरे देव की, ब्रह्मा के पुत्र तीसरे देव की, मरुत चौथे देव की, विनायक पांचवें देव की, वसु छठे देव की, ऋषिगण सातवें देव की, गंधर्व आठवें देव की, अप्सराएं नौवें देव की, दसवां देव अब अदृश्य है, ग्यारहवां देव अपने गृह अपने गृह को चला गया है और बारहवां देव इस समय पृथ्वी पर है।
जो लोग इस देव की पूजा करते हैं वे लोग तो मृत्यु को पार कर जाते हैं और उन्हें मुक्ति प्राप्त हो जाती है। वे जन्म, वृद्धावस्था तथा मृत्यु इस त्रिगुणात्मक दुख दर्द के परे पहुंच जाते हैं। आगे के ये श्लोक हैं। भगवान कृष्ण अपनी तीन शक्तियों बलराम, अनिरुद्ध, प्रद्युम्न तथा रुक्मिणी के साथ आनंदमयी मथुरापुरी में रहते हैं, जो ब्रह्मा तथा अन्य देवों द्वारा पूजी जाती है और जिसकी रक्षा शंख, चक्र, गदा तथा शारंग धनुष द्वारा की जाती है। शंख, चक्र, गदा तथा शारंग, ये जो चारों नाम हैं, ये चारों नाम ओम नाम के एक समान है। व्यक्ति को सदा इस प्रकार सोचना चाहिए, मैं तो भौतिक वासनाएं, भौतिक कामनाओं से परे हूं। मैं तो भौतिक वासनाओं, भौतिक कामनाओं से परे हूं। मैं आध्यात्मिक हूं। व्यक्ति को ऐसा सोचना चाहिए, मैं तो भगवान गोपाल का हूं। इस प्रकार सोचने से व्यक्ति मुक्ति प्राप्त कर लेता है। व्यक्ति अपनी आध्यात्मिक प्रकृति को पा लेता है। वह आत्मा को जानने वाला बन जाता है। वह भगवान तो सृष्टि के आरंभ से ही बड़े प्यार से प्रेरित प्रभावित आत्माओं अर्थात गोपों की रक्षा अर्थात अलती करते हैं, इसलिए वे भगवान गोपाल के नाम से जाने जाते हैं। ओम तत्सत, मैं तो आत्मा हूं, मैं तो कृष्ण का अभिन्न अंग हूं। मेरा आध्यात्मिक रूप तो सदा आनंद से भरा रहता है। ओम। इसलिए देवत्व का सबसे श्रेष्ठ जो व्यक्तित्व है वह गोपाल के नाम से जाना जाता है। अपने पूरे हृदय से व्यक्ति यही सोचे, मैं तो गोपाल का हूं। भगवान गोपाल अव्यक्त हैं, भगवान गोपाल सीमाहीन है और भगवान गोपाल शाश्वत हैं। हाँ, भगवान गोपाल अव्यक्त है, भगवान गोपाल सीमाहीन है और भगवान गोपाल शाश्वत है। इसके साथ ही Gopala Tapaniya Upanishad का दूसरा भाग संपन्न हुआ। ओम शांति शांति शांति। ओम।